दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन के बारे में। एक मई 2024 को गुरु परिवर्तन करने जा रहे हैं, तो आपकी राशि के लिए यह परिवर्तन कैसा रहने वाला है, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, तभी सारी बातें आपकी समझ में आएंगी। दोस्तों, वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार समय समय पर ग्रह राशि परिवर्तन करते हैं, जिसका प्रभाव सभी सभी बारह राशियों के जातकों के जीवन पर पड़ता है। सभी ग्रहों के निश्चित अंतराल पर गोचर करते हैं। ज्योतिष में गुरु ग्रह के राशि परिवर्तन को काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि सारे ग्रहों में देवगुरु बृहस्पति को सबसे शुभ ग्रह माना जाता है। जितने भी अच्छे कार्य होते हैं, चाहे वह शादी विवाह हो, मांगलिक कार्य हो, धन से संबंधित हो, संतान से संबंधित हो, ज्ञान से संबंधित हो, इन सारी चीज़ों पर देवगुरु बृहस्पति का एकाधिकार होता है। देवगुरु बृहस्पति तेरह महीने तक किसी एक राशि में गोचर करते हैं, उसके बाद राशि परिवर्तन कर जाते हैं। आपको बता दें कि देवगुरु बृहस्पति एक मई 2024 को दोपहर दो बज के उनतीस मिनट पर राशि बदलने जा रहे हैं। अभी गुरु मंगल की मेष राशि में विराजमान थे, अब इसके बाद शुक्र की वृष राशि में प्रवेश करेंगे। गुरु के वृष राशि में गोचर करने से आपके लिए यह गोचर कैसा रहेगा, आइए जानने का प्रयास करते हैं। वृष राशि के दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति का यह गोचर आपके लग्न भाव में होने जा रहा है। अभी तक गुरु आपके बारहवें भाव में गोचर कर रहे थे, अब एक मई 2024 से 2025 तक देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न में ही गोचर करेंगे। इस गोचर के परिणाम स्वरूप आने वाला समय आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। कार्य क्षेत्र में सफलता हासिल होगी। नौकरी पेशा जातकों को नई नौकरी की खोज पूरी होगी। वेतन में वृद्धि से आर्थिक स्थिति में बेहतर सुधार देखने को मिलेगा। अतिरिक्त आय के स्रोत खुलेंगे। वैवाहिक जीवन में सुख और शांति बनी रहेगी। वहीं जिन जातकों का वृष राशि के जातकों का अभी तक विवाह किसी कारणवश नहीं हो पाया था, इस वर्ष उनका विवाह होना भी तय है और विवाह में उन्हें अच्छे प्रस्ताव भी मिल सकते हैं। सेहत इस दौरान बहुत ही बेहतर कही जा सकती है। अगर अभी तक आप बीमार चल रहे थे या किसी कारणवश स्वास्थ्य संबंधित कोई भी परेशानी थी, तो इस वर्ष आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। इस दौरान धर्म कर्म में आपकी विशेष रुचि रहेगी, मान सम्मान की प्राप्ति होगी और आपके अंदर एक गजब का आत्मविश्वास भी दिखाई देगा। दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न भाव में बैठकर पंचम दृष्टि से आपके पंचम भाव को देखेंगे और इसकी वजह से संतान से संबंधित जो भी परेशानी अभी तक आपके जीवन में चल रही थी, उन सारी परेशानियों का अंत हो जाएगा। संतान आपकी उन्नति करने वाली होगी। संतान को नई नौकरी की प्राप्ति हो सकती है। उनके व्यापार व्यवसाय में बेहतर प्रगति देखने को मिलेगी। जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनकी पढ़ाई में बेहतर प्रोग्रेस दिखाई देगी। इस गोचर के दौरान आपको अपनी संतान पर गर्व होगा। इसके साथ ही आपका मन धार्मिक कार्यों की ओर भी रहेगा। पूजा पाठ में अच्छा मन लगेगा। हर कोई अगर कोई पुराना निवेश आपका है तो इस दौरान आपको अच्छे धन की प्राप्ति हो सकती है। अचानक से उस संपत्ति की कीमत बढ़ सकती है।
जो लोग शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा आदि में कार्य करते हैं उनके लिए यह वर्ष बहुत ही शुभ रहने वाला है। अचानक से उन्हें धन की प्राप्ति होने वाली है। इस गोचर के दौरान आप प्रेम विवाह भी कर सकते हैं, क्योंकि गुरु के पंचम दृष्टि पड़ेगी और यह आपका प्रेम का घर है, तो आप अपने प्रेम का इजहार कर सकते हैं और प्रेम विवाह भी कर सकते हैं। इस गोचर के दौरान आप विदेशी भाषाओं को सीखने का प्रयास कर सकते हैं या आपकी रुचि इस क्षेत्र में उत्पन्न हो सकती है। यह भाव पूर्व जन्म का भाव भी कहा जाता है, इसलिए जो भी आपके अच्छे कर्म हैं वह इस वर्ष आपको जरूर देखने को मिलेंगे। आपके अच्छे कर्मों का फल देवगुरु बृहस्पति आपको जरूर देंगे। वृष राशि के दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति की सप्तम दृष्टि आपके सप्तम भाव में रहेगी, जो कि आपके जीवन साथी का, आपके पार्टनर का घर कहा जाता है और इसकी वजह से इस वर्ष आपका विवाह होना निश्चित है। आपको प्रयास करना पड़ेगा, आपका विवाह इस वर्ष हो जाएगा। जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में किसी भी प्रकार की अभी तक परेशानी चल रही थी, जीवन साथी के साथ मनमुटाव चल रहा था या उनके साथ किसी भी प्रकार के संबंध अच्छे नहीं थे, तो अब देवगुरु बृहस्पति की अमृतमयी दृष्टि पड़ेगी तो आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही शानदार रहने वाला है। इस दौरान आप पार्टनरशिप में कोई नया व्यापार अगर शुरू करना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं। आपके लिए यह समय अनुकूल साबित होने वाला है। अगर आप पहले से ही पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं तो इस दौरान आपके व्यापार में बेहतर उन्नति और प्रगति देखने को मिलेगी। बिजनेस पार्टनर के साथ संबंध भी बहुत अच्छे रहने वाले हैं। जिन जातकों का रोज की आमदनी वाला व्यापार है उनको इस वर्ष अच्छी उन्नति होगी, उनके व्यापार में बेहतर बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इस गोचर के दौरान आपकी व्यापारिक यात्राएं होंगी और यह यात्राएं आपके लिए सफल रहने वाली हैं, लेकिन इसके साथ ही गुप्त रोग या यौन समस्याएं भी देखने को मिल सकती हैं। अगर आपके साथ ऐसा कुछ होता है तो डॉक्टर से संपर्क करने की कोशिश जरूर करें। वृष राशि के दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि आपके भाग्य भाव में रहने वाली है। इस पूरे वर्ष आपके लिए भाग्य हमेशा से उन्नति देने वाला साबित होगा। इस दौरान भाग्य आपके साथ साथ चलेगा। इस समय आप भाग्यशाली इंसान कहे जा सकते हैं। जो भी काम करेंगे उसके पूरे फल आपको प्राप्त होंगे। इस दौरान पिता के साथ संबंधों को मजबूती दें, अपनों से बड़े और वरिष्ठ लोगों का सम्मान जरूर करें। यह समय आपके धार्मिक कार्यों के लिए भी रहेगा। आपके घर में कोई मांगलिक या धार्मिक कार्य आयोजित किया जा सकता है। धर्म में आपका अच्छा मन लगेगा। इस दौरान आप लंबी दूरी की धार्मिक यात्राएं भी कर सकते हैं। दान पुण्य का कार्य भी करेंगे, यानी कुल मिलाकर ईश्वर पर आस्था रहेगी। यह समय उच्च शिक्षा के लिए भी बहुत बेहतर बना हुआ है। अगर आप उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, बड़े कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ग्रह गोचर इस समय आपके लिए अनुकूल साबित होने वाले हैं। आसानी से आपको एडमिशन मिल सकता है। इस गोचर के दौरान आप नौकरी हो या व्यापार हो, अच्छी उन्नति करते हुए नजर आएंगे। आपके मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेगी और सबसे अच्छी बात यह होगी कि इस वर्ष भाग्य आपका बहुत बेहतर रहने वाला है। आपको कम मेहनत से ज़्यादा चीज़ें हासिल होने वाली हैं। तो वृष राशि के दोस्तों, यह था देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन आपके लिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में गुरु अनुकूल अवस्था में है तो जो भी फल आपको गोचर के बताए गए हैं वह सारे फल आपको इस वर्ष जरूर मिलेंगे। अगर किसी कारणवश गुरु आपके लिए अनुकूल नहीं है तो उसमें कुछ कमी जरूर देखने को मिलेगी। तो आप अपनी जन्म कुंडली खोलिए और ज़रूर देखिए कि देवगुरु बृहस्पति आपके लिए किस प्रकार का फल देने वाले बनते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी।
वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपके लिए ऐसे ही जानकारियां इसी चैनल पर लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं, जय श्री राम।